हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने YouTube channel Digitalhelphindi में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि हम लोग IRCTC से ticket kaise book करते हैं और तत्काल भी हम लोग बुक कर सकते हैं, जनरल भी हम लोग बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे चैनल की जो भी लेटेस्ट वीडियो होगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। तो दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अपने मोबाइल पे हम लोग आ जाते हैं। तो मोबाइल पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग अपने मोबाइल पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम डालना होता है और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डालना होता है दोस्तों। तो यहाँ पे आपका मैंने यूज़र इसका यूज़र आईडी एंड पासवर्ड कैसे बनाना है मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में लिंक है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप वहाँ से जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम डालना है और यहाँ पे पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डाल के उसके बाद यहाँ पे कैप्चा डालना है, कैप्चा डाल के लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए पहले हम लोग यहाँ पे यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा डाल के लॉगिन कर लेते हैं। यूजर आईडी, पासवर्ड और कैप्चा डाल के यहाँ पे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे वेरीफाई यूजर का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पिन सेट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आप कोई सा भी चार अंक यहाँ पे डाल देंगे, तो मैं यहाँ पे चार अंक डाल देता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करता हूँ, सबमिट पे। सबमिट पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो हमारा पिन यहाँ पे सेट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ से आपको क्या करना है, सिंपली आपको ट्रेन पे क्लिक करना है। ट्रेन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बुक टिकट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही आएंगे तो आपको जहाँ से जहाँ तक जाना है वहाँ के लिए आप यहाँ से ticket book कर सकते हैं। जैसे मुझे मुजफ्फरपुर से ट्रैवल करना है तो मैं यहाँ पे मुजफ्फरपुर सर्च करूँगा। यहाँ पे मुजफ्फरपुर सर्च करने के बाद जैसे यहाँ पे कहाँ तक के लिए आपको जाना है तो मुझे दुर्ग जाना है, तो यहाँ पे मैं दुर्ग जैसे ही लिखूंगा तो यहाँ पे दुर्ग आ गया। तो मुजफ्फरपुर से दुर्ग के लिए यहाँ पे आप अपना डेट सेलेक्ट कर लेंगे कि कितने तारीख में आपको ट्रैवल करना है। तो यहाँ से मैं 28 तारीख यहाँ पे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। उसके बाद आप ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद सिंपली आप यहाँ पे सर्च ट्रेन पे क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पे सर्च ट्रेन पे जैसे ही क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो ट्रेन है वो यहाँ पे दिखाया जा रहा है। इसी ट्रेन में हमें बुकिंग करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप स्लीपर के लिए भी ticket book कर सकते हैं और एसी के लिए भी बुक कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे स्लीपर का ticket book करना है तो मैं स्लीपर पे क्लिक करूंगा। जैसे ही स्लीपर पे क्लिक करता हूं तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों अवेलेबल बता रहा है। जो यहाँ पे हरा कलर में अवेलेबल रहेगा तो आपका वो सीट अवेलेबल रहेगा। तो यहाँ पे सिंपली हम लोग अवेलेबल पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पैसेंजर डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही पैसेंजर डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको अपना नाम ऐड कर लेना है। जिनको भी ट्रैवल करना है उनको यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करना है। अगर आप पहले से मास्टर लिस्ट में सेव किए हुए रहेंगे तो इस पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड न्यू पे क्लिक कर लेता हूँ और ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नेम डालना है। यहाँ पे जैसे ही आप ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे नाम डालना है, उसके बाद यहाँ पे एज डालना है, उसके बाद यहाँ पे आप मेल और फीमेल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे बर्थ परफॉर्मेंस सेलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं नेम, एज, जेंडर और यहाँ पे बर्थ परफॉर्मेंस सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने नेम, एज और यहाँ पे मेल सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे मुझे जो बर्थ है वो साइड लोअर चाहिए। अगर पॉसिबल होगा तो मुझे साइड लोअर मिल जाएगा, नहीं तो ये ऑटोमेटिक सीट दे देगा। तो यहाँ पे मैं ऐड पैसेंजर पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही ऐड पैसेंजर पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे नेम, एज और यहाँ पे आपने जो बर्थ परफॉर्मेंस चुना था वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद में आपको सिंपली नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल लेना है। तो आपके पास जो भी नंबर है वो यहाँ पे आप डाल लेंगे। उसके बाद नंबर डालने के बाद दोस्तों नीचे आ जाना है और यहाँ पे इस दोनों टिक पे आपको क्लिक कर देना है। मैंने यहाँ पे दोनों टिक पे इसलिए क्लिक किया है कि मेरा जो टिकट है वो ऑटो अपग्रेडेशन में अगर सीट खाली रहेगा एसी में तो इसको ऑटो अपग्रेड कर दिया जाएगा बिल्कुल फ्री में। और यहाँ पे जो मैंने टिक किया है इस पे टिक इसलिए किया जाता है कि आपका जो टिकट है वो कंफर्म ही टिकट कटेगा, वेटिंग वगैरह नहीं कटेगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इस पे दोनों पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों अगर आपका टिकट आरएसी है तो इस पे आप क्लिक ना करें, बुक ओनली कंफर्म पे क्लिक ना करें, या फिर आप अगर वेटिंग काट रहे हैं तो इस पे आप क्लिक ना करें। उसके बाद यहाँ पे आपको पेमेंट गेटवे चूज़ कर लेना है। मैं यहाँ पे पे थ्रू यूपीआई पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे पेमेंट मेथड यूपीआई सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे रिव्यू योर जर्नी डिटेल्स पे आपको क्लिक करना है दोस्तों। और यहाँ पे जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कैप्चा एक डालने का ऑप्शन आएगा और यहाँ से आप अपना डिटेल्स भी देख सकते हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं 28 तारीख के डेट में मुजफ्फरपुर से दुर्ग के लिए ये टिकट कट रहा है और इसमें आप अपना नाम, उम्र, ये सभी चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आप कैप्चा फिल करेंगे तो जैसे जैसे यहाँ पे इस फोटो में दिखाया गया है यहाँ पे आप फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे प्रोसीड पे आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देना है और जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो येस आपको कर देना है। येस करने के बाद आपको पेमेंट गेटवे पर ले जाएगा। यहाँ से आपको फ़ोन पे से भी आप पेमेंट कर सकते हैं, पेटीएम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पेटीएम यूपीआई सेलेक्ट करने वाला हूँ, तो यहाँ पे प्रोसीड टू पे पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको पेटीएम गेटवे सेलेक्ट कर लेना है या फिर आप फ़ोन पे भी गेटवे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद प्रोसेसिंग पेमेंट पे आप क्लिक करेंगे और जैसे ही सिलेक्ट करके पेमेंट के लिए आप ओपन कर लेंगे तो यहाँ पे हमारा पेटीएम जो है वो ऑटोमेटिक खुल चुका है और यहाँ से सिक्योरिटी रीजन की वजह से ये आपको शो नहीं करेगा। तो यहाँ से मैं पे कर दे रहा हूँ।
देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से मैंने पेमेंट कर दिया है और पेमेंट करने के बाद ये ऑटोमेटिक मुझे IRCTC के वेबसाइट पर ले जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मेरे अकाउंट से जो पैसा है वो कट चुका है और यहाँ पे हमारा पीएनआर जनरेट हो चुका है। और जो मुझे सीट मिला है यहाँ पे देख सकते हैं साइड अपर है, वो साइड अपर मुझे सीट मिला है। साइड लोअर मैंने मारा था लेकिन साइड अपर मुझे मिला है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और समझ में आया होगा कि आप IRCTC से ticket कैसे कैसे काट सकते हैं खुद से। तो यहाँ से इस पीडीएफ को आप अगर कहीं शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से पीडीएफ भी जनरेट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप शेयर पे क्लिक करेंगे तो आपको व्हाट्सअप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे और जिनको भी आप ticket भेजना है उनको भेज सकते हैं। पीडीएफ के रूप में ये आपका ticket चला जाएगा। दोस्तों वीडियो से थोड़ी सी भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।